हेलो दोस्तो खुशामदीद है आपका मेरे चैनल कश्मीर इन्विस्बिल लाइवस में दोस्तो आज मैं आपको कश्मीर का ट्रेडिशनल ब्रेकफास्ट दिखाने जा रहा हूँ जिसका चलन कश्मीर में सदियों से चलते आ रहा है चाहे बचे हो बुजर्ग हो जवान हो औरते हो नीन से उठके दोस्तों जिनका दिन पहले इसी चीज से खापी के शुरू हो जाता है और अगर मैं देश में बाकी हिस्सों की बात करूं जहां पर यूज्वली जो हैं अंडे का आमलेट खाया जाता है वो भी ब्रेड के साथ और उसके साथ लिप्टन चाय या कौफी ली जाती है और बाकी हिस्सों में जैसे पंजाब में प्रोंटे सबजी दाल खाई जाती है तो देश के बाकी हिस्सों में दोस्तों heavy breakfast किया जाता है लेकिन कश्मीर में जो हैं वो जलन नहीं है heavy breakfast का जहां पर बहुत ही light breakfast किया जाता है और क्या होता है breakfast में? डोस्तों यहां पर नूंचाय पी जाती है जो salted tea होती है, नमकीन चाय जिसे कहा जाता है नुन्चाई दोस्तों दरसल जो नून होता है कश्मीरी में नमक को नून कहते हैं नुन्चाई पी जाती है रोटी के साथ और ये नुन्चाई दोस्तों जो है इसे चार-पांच नामों से जाना जाता है कश्मीर में इसे नुन चाय कहा जाता है और कश्मीरी पंडित जो है हिंदू बरादरी के वो इसे शीर चाय कहते है शीर याने दूद को कश्मीरी में शीर कहा जाता है और जो अगर मैं नॉन लोकल्स की बात करो तो वो इसे या तो कश्मीरी टी कहते है या समावार टी समावा केटल हैं इसे समावार कहा जाता है तो यूजुली जो है कश्मीर में जो चलन है इसी में ये जो नुचाय है नुचाय को इसी में बनाया जाता है तो इसे समावार कहते हैं तो समावार टीबी से कहा जाता है और पिंक टीबी कहा जाता है विकेज इसका जो कलर होता है दोस्तो तो वह pink होता है और इसका दोस्तों यहां पर यह भी बताता है चलो आपको इसका जो origin हुआ था जहां पर यह इजाद हुई थी जहां यह पहले जो है सदियों पहले पी जाती थी दरशल यॉक लैंड में पी जाती थी यॉक लैंड चाइना में हाला कि जो अभी जो शिन्जाइंग जिसे कहा जाता है तो चाइना का रीजन यही शिन्जाइंग है वहाँ ही पर पहले इस नुन्चाइ को पिया जाता था तो वहाँ ही से दोस्तों फिर यहाँ आई है और यहाँ पर भी अब सदियों से जो दोस्ता है breakfast जो है जो नाशता है वो इसी नुन्चाई से ही किया जाता है और जो किस चीज की दोस्तों बनती है नुन्चाई दोस्तों दर असल जो green tea के पते होते हैं उनसे ये नुन्चाई बनती है और ये दुनिया की ये वाहिद ऐसी tea है जिसमें सबसे ज़्यादा मेहनत लगती है और सबसे ज़्यादा वक्त लेती है चाई बनने में यूजुली जो lipton tea होती है या coffee होती है पाई-दस मिन्ट में जो है वो तयार हो जाती है लेकिन ये जो नमकीन चाई हैं दोस्तों इसमें तकरीबन एक से देड़ गंटा लग जाता है बनने में इसमें होता ये है जो पती होती है यही जो मैंने कहा आपको green tea के जो पते होते हैं उनको पानी में डुबोया जाता है इसी समवार में और थोड़ी सी baking soda जो है वो डाला जाता है कलर के लिए और तकरीबन एक से डेड़ गंटे तक इसको उबाला जाता है जब तक कि इसका कलर बरगंडी में चेंज ना हो और जोही बरगंडी कलर इसका हो जाता है तो उसके बाद इसको mix किया जाता है दूद और नमक और जो ही इस बरगेंडी कलर में जो दूद मिक्स हो जाता है तो तुरंट इसका कलर जो है पिंक हो जाता है तो आप देखेंगे ये चाय जो नमके नुन चाय जो है इसका कलर जो है पिंक होता है और दिन में दर असल ये दोस्तों ब्रेकफास में तो ली जाती यह दिन में दर असल यह दो बार एक्चुली ली जाती है, एक तो सुबह और चार बजे भी इसको लिया जाता है, हाला कि फारक यह होता है, सुबह इसके साथ एक अलग टाइप की रोटी होती है, जाब को मैं अभी दिखाने वाला हूँ, और चार बजे डिफरेंट रोटी हो ही जा रही है, और अभी मैं आपको दोस्तों दिखाने जा रहा हूँ, जो रोटी दर असल इसको मैं टेबल को थोड़ा उपर उठा लेता हूँ, इसमें नमकीन नुंचाइक के साथ खाई जाती है, हम पर दोड़ था स्बक्रिशन कि रोटी होती है, एक तोलो मैं लॉधा सबनेेे थे नियुदियुद्ग, ओर दूसरी होती है यスको बोलते है गिर्दा, इन दोनों में पर खीया है, यह थोड़ा क्रिस्पी टाइप तो दोनों मैदे से बनते हैं और उसके बाद इसको तंदूर में तयार किया जाता है और इन दोनों में फार्ग ही हैं जब भी इनका आठा पुंदा जाता है लवासे का जो फुपी किए बेकिंग सोड़ा का इसमाल होता है तो दोनों लोगों पर डिपंड होता है कि कोन सी तो यूज्वली कश्मीर में जाधा यही लवासा खाते हैं तो इसको डुबऊए जाता हम उससे होता ही है July Club जाता है ये लाओस जो हैं बड़ा फूल जाता नोають बड़ा टेस्ट च या Nazis तो इसक من अगर बात करूं ने हो तो पर यह घुन ने इसके कह चाहँ हो समफ है अगर न स्भी तरम內ार चाहिमा जएस जो पौपी सीट्स रआज सलिया है इनी पॉपी सीट्स को चौंढ ना ऀलागा जाता है क्याता है इस रोटी गरमार को या रेखता या नीजर में चार बजे ने rigorakukan लेकिन फ़रक यही होता है उस टाइम पर लवासा और रोटी नहीं खाई जाती है उस टाइम पर डिफरेंट रोटी होती है जिसे चोचोरू कहते हैं या कुल्चा होता है या बैकिर खहनी होती है वह मैं आगे जाके में उसके लिए भी वीडियो बनाऊंगो और दिखाऊंग है तो आपको चार बजे की चाए में किस टाइब की हम रोटी कहते है वाराल जो यह ब्रेक भास्त में कैवल और कैवल यही खाया जाता है वू दोस्तो इसका यह नम्कीन चाए जो हैना कशमीर में सधीयों से जो है इसी समावार में बनायी है पर सब्सक्चना राग क्यामे में भी बना सकते हो गैस चुले पे भी इसको तयार कर सकते हो लेकिन जो समावार में बनती है इसमें जो है आसमान जमीन का फारक होता है टेस्ट में भी और खुश्बू में भी और मुझे नहीं पता कि इसमें क्या साइंटिफिक लॉजिक है क्यों इसमें इसका एक जो इस चीज में और इस समावार के दोस्तों अगर मैं बात करूँ तो यह समावार जो है कश्मीर में तकरीबन 700 साल से यूज किया जाता है और यह आया था तकरीबन 14th सेंचिरी में जो है इसका मॉडल कश्मीर आया था और यही दोस्तों सिंपल ब्रेकफास्ट यही है नमकीन च इसलिए खाया जाता है जो तॉस टाइम पर दोस्तों यहnew हों जाता है उससा खाते हैं लोग यह हरिसा है इसमें जो मेन इंग्रीडेंट होता है वो मेट होता है इसलिए खाया जाता है यह मजबूरी भी होती है क्योंकि अगर आप ऐसी जगह रह रहे हो जहां पर जो तापमान है माइनस में चला जाता है तो वहां पर जिन्दा रहने के लिए वहां पर कामकाज करने के लिए आपको जुरूरी होता है कि आप कोई ऐसा डाइट हो जो हाई प्रोटीन हो जो आपकी बॉडी को घरम रखे और इसमें दुनिया बर के तकरीबन 90% जो इसमें जो इंग्रीडेंट होते है वो यही मीट हो जो कश्मीर का सेफ्रान है वो भी इसमें एड किया जाता है यह हरीसा दोस्तों दरसल जो है यह भी तकरीबन 700 साल से यहां खाया जाता है और इसका क्रेडिट जाता है इसको यहां लाने का क्रेडिट जाता है समावर और हरीसा को इन दोनों का क्रेडिट जाता है जो सूफी सेंट पीर मीर अली हमदानी रहमत अला उन्होंने ही 14th सेंचुरी में दोनु चीजे यहां लाई थी हरीसा जो है दोस्तों इसका नाम आया है दरहसल अरबिक इसको वहाई पर्शिया में पर्शिया तो उस ताइम पर बोला जाता था उसको हाला कि आज इरान नाम है पर्शिया को आज इरान बोला जाता है तो वहाँ पर इसको हरासा कहा जाता है हरासा दरहसल अरबिक वर्ड है जिसका मतलब है किसी चीज़ को छोटे हिसों में तक्सीम करना हरासा को कश्मीरी उन्हें चेंज हो गया इसको हरासा को फिर कश्मीरी हरीसा बोलने लगे और यह दोस्तो वो मीर सीद अलिय हमदानी राहमतुला अला वो यहाँ जब आये थे एरان से उन्होंने सही रास्ता हमारे बुज़र्गों को सही रास्ता दिखाया और उसके सही रास्ता दिखाने के साथ-साथ उन्होंने ही जो है हमारे बुजर्गों को जो है खुनर भी सिखाया यह जैसे अगर मैं समावार की दोस्तों बात करूँ यह समावार जो है उन्ही की देन है यहाँ पर और कश्मीर में जो आप पेपर मेशी देखते हैं पेपर मेशी के प्रिडिक्ट्स होते हैं बॉक्सिज वगःरा जो होते हैं या जो कालीन देखते होई, हैंड्मेड्र जो कालीन है दोस्तो बो सारा खुनर जो है उनी मीर सेदली हमदानी रहमतुलाहि पर कश्मीर आई थे 700 साथियों के साथ आई थे और उन 700 लोगों मैं डरसल ज autopsy्टास्में थे जो हुनरमंद लोग थे तो फिर उन्ही हुनर्बन लोगों ने जो है कश्मीरियों को फिर ये हुनर सिखाए चाहे कौपर वर्क हो या वो पेपर मेशी का काम हो या कालिन बनाने का काम हो या ये हरीसा बनाना हो तो उन्होंने ही फिर हमारे बुज़ूर्गों को ये चीज़े सिखाए थी और ये हरीस आपको मिल सकता है. और इसकी केवल टोटल d112 दुकाने हैं टोटल पूरे डाउंटाउन में. जो सद्से से ये काम करते आरहे हैं. उनके बुजोरग वीप, उनके बाप, दादा जो हैं. येही काम करते आरहे हैं. और ये उनही को बनाना आता है. अगर आपको इस पे दिखता हो इस पे हरीसा पे कबाब भी रखे हुए हैं तो वही जो मैंने आपको कहा है डाउन टाउन में जो शौपकीपर्स है जो यह सदियों से बना रहे हैं तो हरीसा के उपर जो है वो कबाब भी रख देते हैं पर आब 1 kg घ्यों कीश चरूंज लेते हैं, लगती संगहानी तूमाब घुजए कीश शडंगा है, जिनंगेर्ट क corr एक केश चलंगा केश में और सट चरूंगा है। जो चालों घुलाई पर केश में कुछ जो टोब जाना है, और केश पोड़ दोस्ता दिए शामाई यह काफी expensive होता है, 1 kg यह 1500 रुपे का उनी दुकानों से मिलता है, हलांके आप इसको घर में भी बना सकते हो, लेकिन वैसा टेस्ट आपको नहीं मिलेगा जो इन दुकानों पे जो मैंने कहा सदियू से इसी का काम करें, जिनके बाप दादा भी यही करते थे, तो ऐसा टेस्ट को हडियों समेत डाला जाता है, पानी में डाला जाता है, और उसके साथ दुनिया पर के मसाले होते हैं, और उसमें कश्मीरी सैफ्रान भी डाला जाता है उस चीज में, और तब तक फिर उसको उबाला जाता है, तब तक स्टीम दी जाती है, और वह देख भी जो बरतन होता जिसमें बनाई जाता है, वो भी copper का ही होता है, उसको अबाला तब तक तब तक steam दी जाती है, जब तक हडियां जो है, मीट से अलग न हो जाए, और जो ही वो अलग हो जाती है, उसके बाद उसमें हैड किया जाता है, चावल, प्याज, और दूद, और उसके बाद पूरी रा इतना स्टर्रिंग की जाते है नाफ बेसे भाट इंगेजमें झाया खाना है क्श्मीरी के दिवर्ण के भी खैते हमें क्युक्शंत है जो भी पbig राइग कि रोड़े के निदन आफ़े अगर सरदिया आती हैं, चलय कलान आता है, तो चलय कलान में होता ये हैं दोस्तों, जो लड़की वाले होते हैं, फिर लड़की वाले जो हैं, लड़के जो दुलहे के गर वाले होते हैं, तो उनको एक huge amount में बेजते हैं, ये हरीसा, तकरीबन 10-15 किलो, और इसे लेज कहते हैं ये copper की होती हैं, तकरीबन 6-7,000 रुपे की यही होती हैं, इसी लेज में जो हैं, उनको ये हरीसा बेजते हैं, और ये तो 6-7,000 कि मैंने आपको बोल दिया, और हरीसा जो हैं, वो भी तकरीबन 10-15,000 रुपे का, इसमें आ जाता हैं, तकरीबन 20-30,000 रुपे की यही होती है और फिर उनको यह वापस नहीं करनी होती है, लेजबी, के लेजबी जो है, वही लड़के वाले ही रख लेते हैं, और उसके बाद दोस्तों जुहीं शादी होती है, तो शादी के बाद भी फिर दो-चार साल तक यही चलता रहता है, यही रिवाज है यहाँ पर, लड़की व यह समावार के बाले में थोड़ा सापको बता दू, और दरसल यह जो ओरिजिनेट हुआ था यह समावार यह दरसल दोस्तो रश्या की देन हैं, रश्या में पहले इसको बनाया गया था, वहां ही पर इसको यह यूज हो रहा था, और फिर जाके जो हैं बाखी देशों में इस ही कि विया तो यह मैं तो mo्डल यहां आया था और लंगर यह आपको दिखाने के लिए यह आपको दिखाने के लिए यह सबसे बड़ा साइज कहलता है और इस तक इसमें जो कैलिग्रैफी आप देखरें, कैलिग्रैफी इमेज बनाई गई हैं तो यह इन उनर भी हैं उनने ही सिखाया है तो जो साथ सोल पहले पीर साइदिली हमदानी साथ के साथ आये थे उनों नहीं तो यूज्वली इसके उपर जो है या तो आलमंड की इमेज बनाई जाती है या तो फिर ये जिनार के जो पते होते हैं उनको इस पर बनाया जाता है और ये जो बड़ा साइज आप मेरे लिए ये वाला जो दोस्तों ये देख रहे हैं ये इसमें सबसे बड़ा स होती है और ये छोटा वाला जो आप देख रहे हैं जो हम अपने गर में यूज़ करते हैं नुचाय के लिए ये तकरेबन यही इस पर तो कोई कैलिग्राफी भी नहीं हुई है और ये हैं भी बहुत पुराना तो ये यही दसमंदर हाजार पे में मार्केट में बगता है औ अम सेभए है उसमें गरम कोई डाला जाता है जला हूँ और उसके बाहर फिर सब्काइस बनाए गई है जिसमें चाय डाल यह जाती है वर अपने लुख च्छािक ना पर यहा यह बता आदने लाश लाएज चान यह पार आ५ में बन्द कािन ऐ लावते है मैं बहुत अबार नुन्चाय में जो लवासा डुबवया था, वो खाया जाता है उंगली से, यहां पर जो स्पून है, जो चमच है, चमच का इस्तिमाल नहीं किया जाता है, यही रिवाज है यहां का, फिर यही जो फूला हुआ जो मैंने आपको कहा था, यह फूल जाता है फिर पानी में, तो जो चमच से हमें नहीं मिलता है और दोस्तों हमारी जो यहां पर बुजुर्ग जो हमारे बुजुर्ग है वो जुही सुबा नीन से उठके जुही उनका ब्रेक्फास्त चल रहा होता है, और ब्रेकफास्त के साथ ही नुन्चाय जो होते हैं चाह के उस सिप्स लेते रहते हैं और उनीश सिप्स के साथ साथ जो है उनकी ये इसे जजीर कहा जाता है ये ही इसमें जजीर मैं बतादू आपको ये हुका है इसमें पानी डाला जाता है ये भी कॉपर का है यह बना एक लगडी में नुन चाय का मिपना तर दूसरा इस चिलम एक लिए। कश्मीर में ही मिलता है और तंबा में अधकिना कांगडी कोई जला हुआ कोईञा जाता है इसे कोईछा के इसमें डाला जाता है फिर इसमें वापस लगा के जो हमारे बुजर्ग पिर इसका सेवन करते हैं अब मुझे पीना नहीं आ रहा है कैसे पीना ये हमारे बुज़र्गों को या आता है। तो पहले इसके वह दो तीन सिप लेके उसके बाद फिर नमकीन चाय के एक दो सिप उसके बाद कप नीचे रहके आराम से फिर इसके दो चार तो यही तकरीबान सुबह के गंटे जो है ह माइक डबा और यह चीज़ तो पता ही आपको कांगडी जो है यहां पर जो ही सदियों से यही यूज होती है तो यह हमारा जो है यह लोकल कश्मीरी हीटर भी कहा जाता है इसके अंदर जो है कोईला डालते हैं और यह फिर रिमोटली भी जो है यह यूज होती है और अगर अगर आप इस कांगडी के बारे में ज्यादा जानना चाहते हो तो इसके लिए मैंने एक वीडियो बना रखा है अगर आप वह देखना चाहते हो कांगडी के बारे में तो उस वह वीडियो आप देख सकते हो और यह चीज जो है दोस्तों इसे तंबा कहा जाता है यह दर अ यहां तक थी हमारी आज की वीडियो आपको वीडियो कैसा लगा कॉमेंट्स में अपनी राय काईजार जरूर कीजिएगा और अगर आप और भी कश्मीर के रिलेटिड कोई वीडियो देखना चाहते हो कोई किसी particular चीज के बारे में जो कश्मीर की कोई particular traditional चीज हो तो आप कुमेंट्स में लिखिएगा उस चीज को मैं कुश्य करोगा उस पे वीडियो बनाने की तो चलिए मिलते हैं एक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए टेक केर गॉड ब्लेस